नमस्कार दोस्तों, इस हथेली का हम गहन विश्लेषण कर रहे हैं। आज इसका अंतिम पार्ट पार्ट फिफ्थ, जिसमें हम जीवन रेखा और राहु रेखाओं के बारे में जानेंगे। तो करते हैं शुरू जीवन रेखा के आरंभ से। आरंभ में जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा दोनों मिलके निकल रही हैं। तो जब तक ये साथ चलेंगी, जातक गहरे प्रभाव में रहेगा परिवार के, जातक के ऊपर अनुशासन भी, जातक के ऊपर जिम्मेदारियां भी, स्वतंत्र विचार नहीं होते, आत्मविश्वास की कमी रह जाती है। कब डेवलप शुरू होती है? जब जीवन रेखा मस्तिष्क रेखा अलग होती हैं। उससे पहले जिम्मेदारियां जातक को कुंठित और बहुत सेंसिटिव बना देती हैं। ऐसा जातक बहुत सतर्क और सावधान प्रवृत्ति का होता है, लेकिन आत्मविश्वास की कमी होती है। कुल मिलाकर जातक का बचपन अभावों में बीता होगा निश्चित ही। अब 20 के बाद जीवन रेखा मस्तक रेखा अलग हो रही हैं। अब जीवन रेखा गौर से देखिए तो जीवन रेखा 20 के बाद से लेकर 60 के आसपास तक बहुत मोटी है। मोटी जीवन रेखा शुभ नहीं होती। एक तो जातक को देरी से तरक्की मिलती है, दूसरे ऐसी जीवन रेखा संघर्ष बहुत कराती है, सफलता कम मिलती है। कर्व है उसके बावजूद भी रेखा का मोटा होना जातक से बहुत संघर्ष करवाता है।
ऐसे में राहु रेखाओं का उभरना बहुत ही अशुभ। ये आपका आक्रामक मंगल क्षेत्र, यहाँ से राहु रेखा निकलती हैं, आड़ी या थोड़ी तिरछी। उनका उभरना ही बहुत घातक। अगर वो केवल उभरी हैं और जीवन रेखा तक पहुँच रही हैं, उसे काटा नहीं है, तो ऐसा जातक गुस्सैल और चिड़चिड़ा हो जाता है, स्वभाव भी चिंतित रहने लगता है। जातक को सरदर्द की शिकायत शुरू हो जाती है, बीपी तंग कर सकता है, पेट या आंतों से संबंधित बीमारियाँ भी तंग कर सकती हैं। आगे बढ़िए और जानिए राहु रेखाएँ अशुभ क्यों होती हैं। जब भी यह जीवन रेखा को काटती हैं तो शारीरिक कष्ट देती हैं। भाग्य रेखा काटा तो धन हानि, मस्तक रेखा काटा तो मानसिक तनाव, सूर्य रेखा कटी तो अपयश की संभावना, हृदय रेखा को छुआ तो भावनात्मक आघात भी। जितनी मोटी और लंबी और जितनी तिरछी उतनी ही घातक। छोटी है तो पंद्रह दिन से एक महीने तक बुरा प्रभाव डालेगी। अगर हृदय रेखा तक पहुँच गई तो आपके दो ढाई साल बर्बाद कर देगी। नकारात्मक विचार, कहीं से सहयोग नहीं मिलेगा, क्या हो रहा है कुछ समझ नहीं आएगा, बेकार के व्यवधान सामने आएँगे, जिंदगी दूभर हो जाएगी। अब राहु रेखा उभर के काट रही हैं, जहाँ काट रही हैं ध्यान रखना, आपको जिंदगी में अपार कष्ट आएगा। जो पहली राहु रेखा उभर रही है, मैं सबको समाप्त करता हूँ पहले। देखिए अब पहली राहु रेखा उभर रही है तकरीबन नौ के आसपास, कुछ ना कोई शारीरिक कष्ट दिया होगा।
दूसरी राहु रेखा उभर रही है तकरीबन 18 के आसपास, फिर 20 के आसपास, फिर 23 के आसपास, फिर 24 के आसपास, 26 के आसपास, 28 के आसपास, 30 के आसपास और यहाँ पर सैंतीस के आसपास, यहाँ पर पैंतालीस छियालीस के आसपास और फिर काट रही है अड़तालीस के आसपास, फिर तिरपन के आसपास, फिर काट रही है साठ के आसपास, फिर भी काट रही है बासठ तिरसठ के आसपास। उसके बाद कोई राहु रेखा नहीं है। लेकिन बचपन से लेकर और साठ तक पूरा बचपन, पूरी जवानी और बुढ़ापा भी राहु रेखाओं ने तबाह कर दिया है। हाँ, साठ के आसपास जीवन रेखा भाग्य रेखा से मिलकर आगे एक रेखा के रूप में नीचे जा रही है मणिबंध तक। ये राजयोग संपन्नता देगा और जातक का बचपन, सॉरी बुढ़ापा बहुत संपन्न बीतेगा, लेकिन बचपन, जवानी और शुरुआती बुढ़ापा परेशान करेगा। मैंने राहु रेखाओं से संबंधित उपाय व्हाट्सएप पर भेज दिए हैं। इसके अलावा सूर्य भी दूषित है, उसके उपाय भी। शनि भी दूषित है, उसके भी उपाय। गुरु भी दूषित है, उसके भी उपाय। शुक्र भी दूषित है, उसके भी उपाय मैंने आपको व्हाट्सएप पर भेज दिए हैं। आपने आस्था पूर्वक किए तो 30-40% राहत तो जरूर मिलेगी और इतनी भी बहुत होती है। शर्त ये कि आस्था से करना है, पूरा विश्वास से करना है।
इसके बावजूद भी यदि कोई मन में शंका हो तो व्हाट्सएप से मुझसे पूछ लेना। आपका हमेशा स्वागत है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, शुक्रिया।